Welcome to new lesson guys, my name is Kanchan and you are watching me on vidyasaa. आज की ये video आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज आप सीखने वाले हैं homophones के बारे में। Homophones क्या होते हैं, साथ ही साथ 50 ऐसे homophones के बारे में मैं आपको बताऊंगी। एक बात याद रखिएगा, homophones यानी कि पेयर की बात कर रही हूँ। तो 50 homophones के बारे में जब आप जानेंगे तो आप 100 vocabulary भी तैयार करेंगे। तो video में ज़रूर से एंड तक बने रहिएगा क्योंकि ये चीज़ समझना भी ज़रूरी है। दो स्पेलिंग्स को एक ही जैसे प्रोनाउंस किया जाता है तो कन्फ्यूज़न बढ़ जाती है, वो कन्फ्यूज़न आपकी यहाँ क्लियर हो जाएगी। सबसे पहले समझते हैं homophones क्या हैं। Homophones आर टू वर्ड्स, दो वर्ड्स हैं, उन्हें हम homophones कहेंगे यानी पेयर हैं, that have the same sound, उनका साउंड सेम होगा, सेम साउंड, ठीक है, बट डिफरेंट स्पेलिंग्स और मीनिंग्स। स्पेलिंग या फिर मीनिंग डिफरेंट होगी, साउंड सेम होगा। तो ऐसे कई बारी आपके सामने चीज़ें आती हैं जिसकी वजह से आप कंफ्यूज भी होते हैं। तो एक एग्जांपल देखिए, H E A R hear, hear means सुनना, और एच ई आर ए इसे भी हियर प्रोनाउंस करते हैं और इसका मतलब होता है यहाँ। तो ये दोनों homophones हैं, दोनों का साउंड सेम है लेकिन दोनों की स्पेलिंग्स अलग हैं और मीनिंग्स भी अलग हैं। तो ऐसे आप 50 यानी कि कुल मिला के 100 वोकैब सीखने वाले हैं। Next is P R A Y pray, pray means प्रार्थना करना, and P R E Y prey, prey means शिकार। आगे देखिए stationery, S T A T I O N A R Y, A के साथ जो स्टेशनरी है इसका मतलब है स्थिर, और ई के साथ जो स्टेशनरी है उसका मतलब है लेखन सामग्री जो कि आप किसी स्टेशनरी शॉप से खरीदते हैं, ठीक है। Next is story, S T O R Y story means कहानी जो आपकी दादी नानी सुनाती थी, and S T O R E Y story इसका मतलब मंजिल। Next is L O S E lose, इसका मतलब होना, एंड L O O S E इसे भी लूज प्रोनाउंस करेंगे, इसका मतलब ढीला। अब देखिए D U A L dual, इसका मतलब दोहरा, और D U E L dual इसका मतलब द्वंद्व युद्ध, ठीक। Next is S O U L soul means आत्मा, S O L E sole means जूते का तला या फिर तलवा। C I T cite means उदाहरण देना, and S I T site means स्थान। नेक्स्ट टी ओ, जैसे आप जानते हैं एज अ प्रेपोजिशन यूज करते हैं, कहीं पे कुछ मतलब कहीं पे कुछ मतलब होता है। टू मीन्स को, एंड टी ओ ओ इसका मतलब भी। Next is G A T gate, फाटक जो आपके घर में है। जी ए I T gate का मतलब चाल। Next is B E R T H berth, berth का मतलब होता है रेलगाड़ी या जहाज में सोने का जो स्थान होता है उसे हम बर्थ बोलते हैं, इसमें ई है। And B I R T H berth जिसका मतलब होता है जन्म।
Next is B R A K E brake, इसका मतलब कार की ब्रेक या किसी वाहन की brake. And B R E A K break means तोड़ना। Next is C E L L cell means jail and S E L L sell means बेचना। Next is die, D I E die means मृत्यु होना and D Y E dye means बालों का रंग जो बालों में यूज करते हैं। Next is H E A L heal, heel का मतलब घाव का भरना and H double E L heel का मतलब एड़ी। Next is H O U R, इसे भी आवर प्रोनाउंस करते हैं, एच साइलेंट होता है, इसका मतलब घंटा and O U R our का मतलब हमारा। Next S O N son means पुत्र और एस यू एन सन सूर्य के लिए यूज होता है, सूरज। Next C E N T cent यानी कि सैकड़ा and S C E N T scent means खुशबू। Next B E B means होना, ठीक है, and B double E B means मधुमक्खी। Next is B E A N bean, इसका मतलब होता है सेम या कोई भी ऐसी फली जिसे बीन्स बोलते हैं, सब्जी की बात कर रही हूँ। And B double E N been उसी बी की फॉर्म है, हो आना, कभी हम कहीं से जाकर हो आने के लिए भी बीन का यूज़ करते हैं, ठीक है। Next is B U Y buy means खरीदना and B Y by means के द्वारा। Next is E Y E I means आँख एंड this आई जिसमें सिर्फ आई है उसका मतलब मैं। Next H E A R hear means सुनना, ये आपने देख ही लिया शुरू में। Next is K N O W know means जानना एंड एन ओ नो मीन्स नहीं। के एन ओ डब्ल्यू में के साइलेंट होता है एंड के एन ओ डब्ल्यू एस को हम बोलते हैं नोज, ये हम यूज करते हैं प्रेजेंट इनडेफिनिट में थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ and N O S E nose means नाक। Next M A I L mail means डाक भेजना and M A L E male means पुरुष। Next meet, M E A T meet means मांस and M E E T means मिलना। Next P L A I N plain means सादा and P L A N E plane means जो हवा में उड़ता है, हवाई जहाज। R I G S T right means ठीक या फिर राइट मीन्स अधिकार भी होता है एंड जो ये राइट है डब्ल्यू के साथ W R I T E इसका मतलब होता है लिखना। Next is R O A D road means सड़क और यहाँ देखिए R O D E road means घुड़सवारी करना। राइट की सेकेंड फॉर्म रोड, दोनों के pronunciations same. S A I L sail means जहाज चलाना and S A L E sale means बिक्री। Next S E A sea means समुद्र, S E E सी मीन्स देखना। Next is steal, S T E A L steal means चोरी करना, S T double E L steel means फौलादी।
Next your, Y O U apostrophe R E, ये क्या है? कॉन्ट्रैक्शन है यू आर का, इसे भी योर प्रोनाउंस करते हैं। Y O U R your means तुम्हारा। तो गाइज अगला है T A I L tail, tail means पूंछ, and T A L E tale means कहानी यानी कि story. Next is T H E I R their means उनका या उनकी, and T H E R E there means वहाँ। इसमें अक्सर कंफ्यूजन होती है और स्पेलिंग इधर से उधर हो जाती है, यानी कि इसकी जगह वो लिख देते हैं, ध्यान रखिएगा। एक टू अभी मैंने कंपेयर कराया जिसमें T O and T O O था, और साथ ही ये भी है टी डब्ल्यू ओ, इसे भी टू प्रोनाउंस करते हैं, ये है दो and T O two means को preposition. Next is wood, W double O D wood means लकड़ी and W O U L D would means, ये क्या है, एक मॉडल वर्ब है जो कि हम यूज़ करते हैं काल्पनिक चीज़ों के बारे में बात करने के लिए, यानी कि कल्पना करने के लिए। Next is flour, F L O U R flour means आटा and F L O W E R flower means फूल। इन दोनों को ही दो तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है, चाहे तो आप दोनों को फ्लावर प्रोनाउंस करें या फिर आप दोनों को फ्लावर प्रोनाउंस करें। आगे देखिए I D L E idle means आलसी and I D O L idol means आदर्श। दोनों में कितना फ़र्क है, बिल्कुल ऑपोजिट लगते हैं नहीं। K N I G H T knight means योद्धा, शूरवीर, and N I G S T जिसमें के नहीं है उसका मतलब होता है रात। मोस्टली आप देखेंगे कई सारे ऐसे वर्ड्स हैं जहां के साइलेंट होता है, तो इसकी तैयारी अच्छे से कर लीजिए ताकि कोई गलती ना हो। अब यहाँ देखिए, यहाँ भी के साइलेंट है। K N O T knot means गांठ and N O T not means नहीं। Next weather, W E A T H E R weather means मौसम and W H E T H E R whether means चाहे। कॉम्प्लीमेंट भी कंफ्यूजिंग है। कॉम्प्लीमेंट आई के साथ जो होता है उसका मतलब है प्रशंसा करना, एंड जिसमें ई का यूज़ हुआ है, आई का कहीं यूज़ नहीं है कॉम्प्लीमेंट, उसका मतलब होता है पूरक। तो गाइज यहाँ होती है वीडियो कंप्लीट। आपने सीख लिए 50 homophones, इसका मतलब आपने 100 वोकैब सीख लिए। वीडियो कैसी लगी लिख के ज़रूर बताइएगा। तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं, कंचन मैम मुझे एंटोनिम्स पर वीडियो चाहिए, कंचन मैम मुझे सिनोनिम्स पर वीडियो चाहिए। वोकैब्स को स्ट्रॉन्ग करती जाऊंगी गाइज, तो आप अपने कमेंट्स मुझे लिखते जाइए। होप कि अभी तक आपने लाइक कर दिया होगा वीडियो को और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं आपके ज़रिए औरों की भी मदद कर पाऊँ। और उम्मीद करती हूँ कि आप इसे शेयर ज़रूर करेंगे ताकि देश के कोने-कोने तक हर एक बच्चे के पास ये सभी वीडियोस पहुँचे, वो फ्री में घर बैठकर English सीख सके और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सके। Thank you so much guys for watching this video. See you soon in the next one. जय हिंद।